अस्सलाम वालेकुम जी। सो इन दिस लेसन हम लोग एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ को डिस्कस करेंगे and that is the layer mask. अभी तक हम जो सिलेक्शन कर रहे थे, बैकग्राउंड्स को रिमूव कर रहे थे, दैट वाज प्रैक्टिस जिसको हम कहते हैं कि that is a destructive method to crop the objects, to remove the backgrounds. Destructive destructive से मतलब ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि हमने यहाँ पे बैकग्राउंड की सिलेक्शन की थी, ठीक है, और इसके बाद मैंने अपने कीबोर्ड से डिलीट प्रेस किया था, राइट। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, जिस फाइल को मैं जाके अपने सिस्टम में सेव कर लेता हूँ और मैं क्लाइंट के साथ शेयर कर लेता हूँ, या जो भी आपका टीम मेंबर है आप उसके साथ उसको शेयर करते हैं। लेकिन कुछ अरसे के बाद, कुछ दिनों के बाद यू गॉट टू नो कि सिलेक्शन में तो कुछ लीव्स का जो एरिया था वो भी सेलेक्ट हो गया था और वो भी हमने डिलीट कर दिया, बट वी रियली वांट कि वो वाला पार्ट वापस आ जाना चाहिए। लेकिन इस सूरत में तो हमने क्या किया, we use the destructive method जिसमें हमने उन पिक्सल्स को वैसे ही डिलीट कर दिया। सो, अब कोई चारा नहीं है कि हम दोबारा से उन पिक्सल्स को वापस लेके आ सकें। अगर हमारे पास ओरिजिनल इमेज अवेलेबल है तो हम दोबारा से उसको ओपन करेंगे और दोबारा से सिलेक्शन के बाद आ, अपने पार्ट को वापस लेके आ सकते हैं। तो हमें दोबारा से उस प्रोसेस को दोहराना पड़ेगा सिलेक्शन वाले को। हम डिलीट वाले प्रोसेस से एक स्टेप वापस नहीं हो सकते, ठीक है। तो ये था डिस्ट्रक्टिव मेथड। लेकिन हम लोग यूज़ करेंगे नॉन डिस्ट्रक्टिव मेथड, और इसी मेथड को आप हमेशा यूज़ करेंगे जब भी आप photoshop में काम करेंगे कि हमने जिन पार्ट्स को रिमूव करना है हम उनको एक्चुअली रिमूव नहीं करेंगे बल्कि उनको हाइड कर देंगे, और अगर हम अगर हमें उसमें से कुछ पिक्सल्स वापस चाहिए तो हम बड़ी आसानी से उन पिक्सल्स को वापस लेके आ सकते हैं, और कुछ इस तरह से हम इस मेथड को आगे लेके चलेंगे। तो यहाँ पे जी हमने कुछ पिक्सल्स को सेलेक्ट किया और उसको डिलीट कर दिया था। तो मैं इस वक्त अपने सिस्टम से कंट्रोल ज़ी प्रेस करके एक स्टेप पीछे जा सकता हूँ। तो मैं कंट्रोल ज़ी प्रेस करता हूँ, एक स्टेप में पीछे आ गया। तो यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे layer mask, ठीक है जी। तो मैंने इस लेयर की सिलेक्शन की हुई है, इसके अलावा मेरे ये पिक्सल्स सिलेक्टेड हैं। आ, तो मैं क्या करता हूँ जी, इसको इन्वर्स कर लेता हूँ। इस पर राइट क्लिक करते हैं और इसको करते हैं जी सेलेक्ट इन्वर्स। तो इस वक्त मेरे जो लीव्स हैं उसने वो सेलेक्ट कर दी हैं, और यहाँ पे जो आपको लेयर्स वाला पैनल है इसके नीचे आपको मल्टीपल ऑप्शंस नज़र आएंगी, और यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है that is the layer mask, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ जी ऐड layer mask. तो यहाँ पे अब आप रिज़ल्ट्स देख सकते हैं कि इसने क्या किया, इसने यहाँ पे एक और विंडो प्लेस कर दी इसके बिल्कुल साथ, और यहाँ पे जो वाइट एरिया है वो हमारा विजिबल एरिया है, और जो ब्लैक आपको कलर इसमें नज़र आ रहा है that is the invisible part. ठीक है, तो हम लोग अब इसका मतलब ये है कि अगर हम इस वाले पार्ट के अंदर ब्लैक वाले एरिया को अगर वाइट कलर कर दें तो समझ आता है कि फिर तो वो वाइट एरिया विजिबल हो जाएगा, और अगर हम वाइट एरिया को ब्लैक कलर कर दें फिर इसका मतलब है कि वो वाला पार्ट इनविजिबल हो जाएगा जिसको हम कलर करेंगे। सो लेट्स एक्सपेरिमेंट जी। आ, ये जो आपको यहाँ पे एक लीफ नज़र आ रहा है इस स्टेम के साथ, इसकी हम कोशिश करते हैं कि इसको हम ब्लैक कलर असाइन करें। ठीक है, ब्लैक कलर असाइन करने के लिए आ, क्या किया जाएगा, मैं लेसो टूल का इस्तेमाल करता हूँ और सिंपल इस पार्ट की यहाँ से एक सिलेक्शन करता हूँ। ठीक है, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, सिलेक्शन बहुत अच्छी नहीं हुई, तो इस एरिया को ब्लैक कलर देने के लिए क्या किया जाएगा जी, आ, यहाँ से अगर आप देखें तो हमने देखा था कि सेलेक्टेड एरिया को अगर आपने फोरग्राउंड कलर जो कि ब्लैक है वो असाइन करना है, तो मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट डिलीट प्रेस करूँगा। उसका मतलब है कि ये वाला पार्ट जो मेरा इस वक्त सेलेक्टेड एरिया है, अगर मैं इसके सेलेक्टेड पिक्सल्स को ब्लैक कर दूं तो ये एरिया हाइड हो जाएगा। ठीक है, कुछ ऐसा ही है। आई होप कि आपको समझ आ रही है। तो मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट डिलीट प्रेस करता हूँ और ये मेरा एरिया जो था वो इसने हाइड कर दिया। इसके अलावा जी आप मुख्तलिफ और सिलेक्शन टूल्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, हम ब्रश टूल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं जी इसके अंदर। सो मैं यहाँ से ब्रश लेता हूँ और आपको पता है कि जो ब्रश है वो फोरग्राउंड कलर को इस्तेमाल करता है, तो मैं यहाँ से ब्रश को यूज़ करते हुए इस पार्ट को जो कि वाइट है और आपको नज़र आ रहा है इसको मैं ब्लैक कलर कर लेता हूँ। ये देखें, ये मैं ब्लैक कलर कर रहा हूँ और ये जो मेरा पार्ट विजिबल था वो इनविजिबल हो गया। ठीक है, सो ये इतना आसान है layer mask को इस्तेमाल करते हुए पिक्चर्स में से अपने ऑब्जेक्ट्स को हाइड करना या उनको व्यू करना, उनको विजिबल करना या उनको इनविजिबल करना। तो अगर मैं इस पार्ट को स्वैप कर दूं, ब्लैक को वाइट कर दूं, वाइट को ब्लैक कर दूं, इसका मतलब है अब जो मेरा ब्रश कलर करेगा वो वाइट करेगा। ठीक है, और अब मैं जहाँ पे इसको फेरूँगा तो जो मेरा इनविजिबल पार्ट है वो वापस आता जाएगा।
देयर यू कैन सी, ठीक है। तो मेरा साथ वो जो वाइट बैकग्राउंड था वो भी वो भी वापस आ गया। मैं दोबारा से इसको स्वैप करता हूँ और इस पार्ट को हम ब्लैक कलर कर लेते हैं, ठीक है। इसको ब्लैक कलर करेंगे तो ये वाला पार्ट हमारा हाइड हो जाएगा। इसका साइज़ आप छोटा कर सकते हैं, इसको ब्लैक कलर कर लेते हैं जी, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप लोग अपने layer mask का इस्तेमाल करते हुए effectively, so this is a very constructive non destructive method to select objects और उनकी सिलेक्शन आप कर सकते हैं, ठीक है। अब आप इस फाइल को जब सेव करेंगे और अपने क्लाइंट के साथ शेयर करते हैं, अपनी टीम के साथ शेयर करते हैं, और कल को आपने इसमें कोई चेंजिंग्स करनी है, आपने हिडन पिक्सल्स को वापस लेके आना है, तो आप बड़ी आसानी से उनको वापस लेके आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपने पिक्सल्स को डिलीट नहीं किया बल्कि उनको सिर्फ हाइड कर दिया, ठीक है। आ, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ये देखें, अगर मैं इस लेयर के अंदर इस पार्ट को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, मैंने इस पर क्लिक किया, ये आपको यहाँ पे कुछ लाइंस नज़र आ रही हैं, और इसके बाद मैं ब्रश टूल लेके कलर करूँगा तो ये इस एरिया में ब्लैक कलर कर देगा, ठीक है। जो पार्ट विजिबल है यहाँ पे आपको वो ब्लैक कलर करता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं एरिया हाइड होना चाहिए, ब्लैक कलर इसको नहीं करना चाहिए, उसके लिए आपको इस layer mask वाले सेक्शन को सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जब आप इसको ब्रश फेरेंगे तो ये उन पिक्सल्स को हाइड करता जाएगा, ठीक है। सो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था layer mask का और बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। जब तक आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे आई डोंट थिंक सो कि आपको इसकी समझ आएगी। इसकी प्रैक्टिस करें, डिफरेंट इमेजेस को अनस्प्लैश से या डिफरेंट वेबसाइट से डाउनलोड करें, उनके पार्ट्स की सिलेक्शन करें, अपनी सिलेक्शन को इन्वर्स करके देखें और उसके बाद सिलेक्शंस को मज़ीद रिफ़ाइन करें। सिर्फ एक सिलेक्शन टूल का इस्तेमाल ना करें, बल्कि देखें कि इसमें मल्टीपल सिलेक्शन टूल्स अगर इस्तेमाल हो सकते हैं तो मल्टीपल टूल्स का इस्तेमाल करें और उसके बाद कभी भी पिक्सल्स को डिलीट ना करें, ठीक है। जब आपकी सिलेक्शन हो जाए, आपने जिस एरिया को विजिबल करना है उसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से इस layer mask पे क्लिक कर दें तो वो आपका सेलेक्टेड पार्ट उसको इस layer mask के अंदर वो white कलर असाइन कर देगा और जो पार्ट आपका सेलेक्टेड नहीं होगा उसको वो ब्लैक कलर असाइन कर देगा और उसके बाद आप मज़ीद उसको रिफाइन कर सकते हैं। So this is how you can you make use of the layer mask and it's a very important concept. Practice इसकी ज़रूर कीजिएगा। See you in the next lesson. Thank you so much.